अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कहते हैं ना कि outing is the best way to refresh yourself. तो आज हमने सोचा कि क्यों ना हम भी outing पे चलें। तो outing के लिए आपको एक प्लेस ऐसी चाहिए होती है जहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा सुकून हो और आप जब बैठें तो आप वहाँ पे जो है बड़ा रिफ़्रेश फ़ील करें। तो यहाँ पे जो है वो हमने बड़ा सोचा कि हमें कहाँ जाना चाहिए, तो हमारे घर के बिल्कुल करीब रेस्टोरेंट है, बिस्ट्रो रेस्टोरेंट। तो हम आ चुके थे यहाँ पे। दोपहर का टाइम था, धूप बड़ी ही मज़े की लगी हुई थी, तो हमने कहा चलो थोड़ा टाइम भी स्पेंड कर लेंगे, हम यहाँ पे धूप भी सेक लेंगे। तो हम यहाँ पे जी आ गए थे। अब बिस्ट्रो 201 की सबसे बेस्ट थिंग जो मुझे लगती है वो ये है कि इनका जो है वो इंडोर डाइनिंग भी है और इनका रूफ़टॉप भी है। अब इंडोर डाइनिंग में अगर आप बैठना चाहें तो वो भी आपको बहुत अच्छा जो है वो व्यू मिल जाता है। ये बहुत ही खूबसूरत रेस्टोरेंट है और ये बड़े रीज़नेबल प्राइस पे है। और उसके अलावा जो इनका आउटडोर है वो इतना खूबसूरत इनका व्यू है कि आपको किसी भी रेस्टोरेंट में ऐसा व्यू नहीं मिलेगा।
मैं तो जब भी चाहती हूँ मैं ऊपर रूफटॉप पे बैठना बहुत पसंद करती हूँ, क्योंकि इनका व्यू इतना मज़े का है कि वो बंदा वहाँ पे बैठ के बहुत ही रिफ़्रेश फील करता है। एंड I highly recommend कि जब भी आप जाएँ तो आप भी रूफटॉप को ज़रूर इंजॉय करें।
तो family के साथ मैं सोचती हूँ कि कभी-कभी हमें जाना चाहिए यार, क्या हम हर टाइम बिज़ी रहते हैं अपने घर के कामों में, अपने जॉब्स पे। तो जब वीकेंड होता है तो कम अज़ कम हमें वीकेंड में एक दफ़ा ज़रूर जाना चाहिए। तो यहाँ पे इनका जो सूप मुझे बहुत अच्छा लगता है, ये हॉट एंड सॉर सूप है, तो ये जो है बहुत ही मज़े का यमी है। सो यहाँ पे हमने सबसे पहले सूप ट्राई किया, तो सूप ट्राई करने के बाद जो है वो साथ साथ धूप भी सेक रहे थे, साथ साथ सूप भी पी रहे थे, तो बहुत ज़्यादा जो है वो मज़ा आ रहा था। family के साथ घूमने के लिए आपके लिए पास बेस्ट प्लेस है। सो हम संडे को दोपहर के टाइम गए थे, तो दोपहर के टाइम इतना ज़्यादा रश नहीं होता, तो इस वजह से बड़ा ही सुकून था। हम बैठे हुए थे और हम बस व्यू को एंजॉय कर रहे थे। आ, आप भी कभी जाएँ तो दोपहर को ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि शाम के टाइम तो बहुत ज़्यादा रशी एरिया हो जाता है, वैसे भी अंधेरा हो जाता है तो व्यू का मज़ा नहीं आता। तो यहाँ पे देखें धूप बड़ी मज़े की है और मैं और मेरे हस्बैंड तो ऐसे सूप इंजॉय करते हुए जो है वो साथ साथ धूप ले रहे थे। साथ में हमारा बेटा भी जो है वो बहुत इंजॉय कर रहा था। फ़र्स्ट टाइम वो बाहर गया था तो इस वजह से उसे बहुत मज़ा आ रहा था। तो वो इर्द गिर्द सारा देख रहा था कि भाई मैं तो नई जगह पे आ गया हूँ <laughs> क्या ही बात है, मैं तो इंटरटेन ही बहुत हो रहा हूँ। तो बेटा मेरा बहुत खुश हो रहा था, ऐसे ही ऊपर चीलें उड़ रही थी ना तो उसको देख देख के बड़ा खुश हो रहा था। तो सूप को ख़त्म करने के बाद जो है वो आ, हमने वहाँ पे स्टे किया थोड़ा, क्योंकि खाने का बिल्कुल मूड नहीं था, क्योंकि नाश्ता भी करके ही हम लोग गए थे। लेकिन उसके बावजूद ज़ाहिर है आप कहीं जाएँ और कुछ खाएँ ना, ये कैसे हो सकता है। तो मैं तो रिकमेंड करूँगी कि बच्चों को आपको ना बाहर लेके जाना चाहिए, और जब आप बच्चों को लेके जाते हैं तो उनको बेबी चेयर पे बिठा दें, वाह क्या इंजॉय करते हैं, और आप भी सुकून में होते हैं, क्योंकि बच्चों को उठा के कुछ खाना पीना तो इम्पॉसिबल हो जाता है। सो इस वजह से जो है वो बच्चों को बेबी कॉट में डालें या बेबी चेयर पे बिठा दें। अगर आपका बच्चा छोटा है तो कॉट ले जाएँ, अदरवाइज़ बेबी चेयर तो बेस्ट थिंग है।
तो यहाँ पे हमने जो है वो थोड़ा खाना एंजॉय किया। अब खाना खाते खाते पता है मेरे हर दफ़ा यही ख्याल आता है कि मैंने यार खाना कम खाना है, क्योंकि मैं पहले ही इतना ज़्यादा वेट गेन कर चुकी हूँ। शादी के बाद जो है वो मेरा बहुत ज़्यादा वेट बढ़ गया है।
तो फिर भी उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन कोशिश कैसे करूँ भाई, खाना तो मैं कंप्लीट खाती हूँ, तो वो उसमें कोई कमी पेशी नहीं है। <laughs> तो फिर मैं सोचती हूँ यार क्या है, जाना तो जहान है, खाओ पियो मौज करो, खैर है, वेट का क्या, वेट तो कभी भी लूज़ कर सकते हैं। सो फिर यही सोच के जो है वो मैं खाना मैं खूब इंजॉय करके खाती हूँ। सो यहाँ पे इसी को भी हमने थोड़ा बहुत जो है वो पोटैटो चखाया, क्योंकि वो ज़्यादा खाता नहीं है, बड़ा मुश्किल से जो है वो इसको खिलाना पड़ता है। तो यहाँ पे जो है वो हमने उसको थोड़ा सा खिला रही थी, तो वो भी बस इंजॉय करके खा रहा था। सो एंड में बारी आ गई चाय की। चाय is the most favourite thing of mine, मुझे बहुत अच्छी लगती है हर किस्म की चाय यार, बस खाने के बाद हो जाए तो क्या ही बात है। तो ये जो है वो मैं बहुत इंजॉय करके चाय पी थी और इनकी चाय इतनी मज़े की होती है, आप भी अगर पियेंगे ना तो आपको रियली बहुत मज़ा आएगा। यहाँ पे उन्होंने म्यूज़िक भी लगा दिया, सो म्यूज़िक के साथ साथ हमारी चाय का हो गया मज़ा दोबारा। तो मैंने तो बहुत मज़े से चाय पी। आप भी नेक्स्ट टाइम अगर आप जो है यहाँ कभी जाएँ तो प्लीज़ इंजॉय ज़रूर कीजिएगा, और वैसे भी अपनी लाइफ को एंजॉय करना हमारा फ़र्ज़ है। सो, हमारा वीकेंड हो गया ख़त्म, तो आपसे फिर मिलेंगे अगले व्लॉग में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।